Hello guys, this is me Ankur Upadhyay. Welcome to our channel Stock Market Analysis. तो गाइस इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कल आने वाले नतीजों के बारे में, किन किन शेयरों के कल रिजल्ट्स आ रहे हैं, मेन मेन जो कंपनियां उनके बारे में। और गाइस ICICI bank के कल रिजल्ट्स आए थे, उस पर हमारा Target, स्टॉप लॉस और कैसे रहे नतीजे जानने के लिए नीचे दिए गए लिंक पे क्लिक करें, डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, फुल वीडियो देखें। तो गाइस कल किस किस कंपनी के रिजल्ट्स आने वाले हैं हम लोग डिस्कस करेंगे और ब्रोकरेज हाउसेस के क्या Target हैं उस पर वो डिस्कस करने वाले हैं हम लोग। तो गाइस मैं आपको बता दूं कल रिजल्ट्स आने वाले हैं Sbi Card के, Hdfc Life के, Tech Mahindra के और AU Finance Small Bank के। तो गाइस आप देख सकते हैं बैंकिंग सेक्टर से दो कंपनियां Result देंगी कल, IT का Result है कल और इंश्योरेंस सेक्टर से Hdfc Life का। तो गाइस हम लोग सबसे पहले बात करते हैं Sbi Card के बारे में। तो गाइस Sbi Card के कल रिजल्ट्स आ रहे हैं 26 अप्रैल को, मंडे को। उम्मीद है गाइस कि रिजल्ट्स कैसे आएंगे, रिजल्ट्स ठीक ठीक आ सकते हैं, अच्छे आएंगे। क्वार्टर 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 बेसिस पे हो सकता है थोड़ा सा कमज़ोर देखने को मिल सकता है, ईयर ऑन ईयर बेसिस पे अच्छे आएंगे। तो गाइस ब्रोकरेज हाउसेस का क्या मानना है? गाइस ब्रोकरेज हाउसेस के इस पे एक दो तीन तीन ब्रोकरेज हाउसेस की रिकमेंडेशन है गाइस। सबसे पहले मोतीलाल ओसवाल ने Target दिया है 1200 का। शेयर अभी ट्रेड कर रहा है 937 पे, कल आधा परसेंट डाउन था ये फ्राइडे को, मतलब सात रुपये गिर के बंद हुआ है। और मोतीलाल ओसवाल का मानना है कि ये शेयर बारह सौ रुपये तक जा सकता है। दूसरा प्रभुदास लीलाधर का Target है, एक्यूमुलेट करने की सलाह है उनका, उनको लगता है यहाँ पे एवरेज करना चाहिए, ऊपर जाएगा। उनका Target है एक, एक हज़ार इक्यासी का, वन ज़ीरो एट वन। उनका मानना है एक हज़ार इक्यासी तक जा सकता है ये शेयर। जियोजीत की एक राय और आई है गाइस, नहीं जियोजीत की वो पिछली साल की है गाइस। बाकी मोतीलाल ओसवाल के दो बार Target आए हैं बारह सौ के। तो गाइस आप देख सकते हैं ब्रोकरेज हाउसेस का मानना जो है एवरेज भी लगाया जाए तो ग्यारह सौ तक का Target है, मतलब अच्छा Target है, आप बाय करके चल सकते हैं। गाइस दूसरा जो कंपनी Result देने वाली है कल, दूसरी कंपनी वो है Hdfc Life। Hdfc Life के बारे में बात करते हैं हम। Sbi Card के रिजल्ट्स अगर अच्छे आएंगे तो Hdfc Life के भी जहाँ तक है अच्छे ही आने चाहिए, दोनों एक ही सेक्टर से काम करती हैं। तो गाइस Hdfc Life के रिजल्ट्स की बात कर लेते हैं अपन। गाइस इस पे दो तीन लोगों, दो तीन ब्रोकरेज हाउसेस ने, दो तीन नहीं चार पाँच ने ब्रोकरेज हाउसेस के रिकमेंडेशन है गाइस। सबसे पहले शेर खान, शेर खान की बाय की रिकमेंडेशन है 850 के लक्ष्य के साथ। Hdfc Life इस टाइम चल रहा है छः सौ छियासी पे, एक परसेंट ऊपर बंद हुआ था फ्राइडे की मार्केट में भी, कमज़ोर मार्केट में भी ऊपर था ये। इस पे Target है 850 का शेर खान का।
दूसरा Hdfc Life को आईसीआईसीआई डायरेक्ट बाय करने के लिए बोल रहा है, Target 820, with a target of 820। ICICI bank का मानना है कि 820 तक जा सकता है। दौलत कैपिटल कह रहे हैं एक्यूमुलेट करें, यहाँ पे एवरेज करें और शेयर ऐड करें और इसका Target 764 तक जा सकता है, उनका मानना है। एमके ग्लोबल ने भी इस पे अपने Target जारी करे हैं, Target दिए हैं 786 के। तो गाइज देख सकते हैं काफ़ी शेर खान ने एक Target और दिए हैं 850 के, आईसीआई डायरेक्ट ने 820 के। तो गाइज काफ़ी ब्रोकरेज हाउसेज बुलिश हैं शेयर पे, आप लोगों की नज़र में रहना चाहिए share. Hdfc Life कल रिजल्ट्स आ रहे हैं, तो गाइज ज़रूर इस पर ध्यान रखें, काफ़ी ब्रोकरेज हाउसेज बुलिश हैं। तीसरी कंपनी के बारे में बात कर लेते हैं गाइस। तीसरी कंपनी के बारे में बात करते हैं Tech Mahindra, IT का दिग्गज। IT के आपने देखा कल इन्फोसिस अपने रिजल्ट्स के बाद डाउन था, टीसीएस भी डाउन था, बट विप्रो 10% ऊपर गया है। एचसीएल टेक के भी रिजल्ट्स आए हैं, ज़्यादा अच्छे नहीं आए, पर देखते हैं मंडे को कैसा रिएक्ट करता है। Tech Mahindra, Tech Mahindra की बात करते हैं गाइस हम, कल आने वाले हैं नतीजे। ब्रोकरेज हाउसेस के आर चौरसी, चौरसी का मानना है कि प्रॉफिट ढाई परसेंट तक क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे अप हो सकता है। प्रभुदास लीलाधर का मानना है कि डेढ़ परसेंट तक क्वार्टर ऑन क्वार्टर पे प्रॉफिट आ सकता है। तो मतलब गाइस रिजल्ट्स अच्छे आने की उम्मीद करी जा रही है, प्रेडिक्शन अच्छे जा रहे हैं। तो गाइस Target की बात कर लेते हैं। शेर खान का मानना है कि ये 1100 तक जा सकता है। अभी ट्रेड कर रहा है साढ़े नौ सौ पे, साढ़े नौ सौ पे ट्रेड कर रहा है। दो परसेंट गिर के बंद हुआ था फ्राइडे की मार्केट में, साढ़े दो परसेंट गिर के बंद हुआ था। 1100 का Target है शेर खान का। प्रभुदास लीलाधर का मानना है गाइस Tech Mahindra 1138 तक जा सकता है। ब्रोकरेज हाउस प्रभुदास लीलाधर का मानना है कि 1138 तक जा सकता है ये शेयर। आईसीआईसीआई डायरेक्ट का मानना है 1120 तक जा सकता है। तो गाइस इस पे भी बुलिश ही है काफ़ी ब्रोकरेज हाउसेस, कोई कमी वाली बात नहीं है। दौलत कैपिटल कह रहे हैं एक्यूमुलेट करो, अच्छे लेवल पे चल रहा है, 1020 तक का उनका Target है। मोतीलाल ओसवाल एक हज़ार पचानवे, तो गाइस Target तो सबके कम से कम 15-20 परसेंट के ही हैं। तो गाइस आप नज़र बना के रखना इन शेयरों पे, कल ये मूवमेंट देंगे। चौथा एंड लास्ट जिसकी हम लोग बात करने वाले हैं, AU Small Finance Bank, इसके रिजल्ट्स कैसे आ सकते हैं गाइस बात कर लेते हैं। AU Small Finance का नेट प्रॉफिट सीन अप 126% का प्रॉफिट अप हो सकता है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे, क्वार्टर ऑन क्वार्टर नहीं, ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। आपने ICICI Bank का देखना, फुल डिस्कशन है, आप समझ जाओगे ईयर ऑन ईयर और quarter on quarter what is difference. मैंने लास्ट वीडियो कल ही अपलोड किया है, उसके रिजल्ट्स भी आए थे, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे 126% का प्रॉफिट हो सकता है, आप ऐसा प्रेडिक्शन करी जा रही है 277 करोड़ तक।
अच्छा गाइस, इसके ब्रोकरेज हाउसेस का क्या मानना है इस पे Target? तो गाइस अभी ये शेयर ट्रेड कर रहा है एक हज़ार पचहत्तर पे, दो परसेंट गिर के बंद हुआ था मार्केट में फ्राइडे की। गाइस शेर खान के तो काफ़ी ऊपर के Target आए हैं इस पर पंद्रह सौ रुपये के, मतलब तीस पैंतीस परसेंट गाइस, इनफैक्ट चालीस परसेंट गाइस, पंद्रह सौ रुपये, एक हज़ार पचहत्तर का शेयर है, पंद्रह सौ के Target है गाइस शेर खान के। एमके ग्लोबल का मानना है होल्ड करो, ज़्यादा नहीं, मतलब होल्ड करो, ज़्यादा नहीं बढ़ेगा। उनका मानना है कि हज़ार, उनका तो बल्कि नीचे का ये Target उन्होंने शायद पहले दिया था। शेर खान का 1260 का था इससे पहले। गाइस शेर खान काफ़ी बुलिश है इस पर, शेर खान जो है BROKERAGE HOUSE शेर खान काफ़ी बुलिश है। AU फाइनेंस मैन में उन्हें इसमें 30 से 35% तक का अपसाइड दिख रहा है गाइस। होप आप सभी को पसंद आई होगी वीडियो, और कल इन चार शेयरों पे नज़र रखना, काफ़ी बुलिश है ब्रोकरेज हाउसेस सारे, और HDFC Life पे ज़्यादा बुलिश हैं, तो आप ध्यान से देखना, समझना। और Sbi Card के बारे में मैं आपको एक बात बता दूं गाइस कि Sbi Card इस टाइम भारत की number one credit card company बन चुकी है। इससे पहले एचडीएफसी का क्रेडिट कार्ड था जो नंबर वन था, पर HDFC bank ने क्या करा, इस टाइम क्रेडिट कार्ड की रोक रखी है। अभी कोई क्रेडिट कार्ड एचडीएफसी का नहीं निकल रहा है, नहीं बनाए जा रहे हैं। तो गाइस Sbi Card भारत का नंबर वन कार्ड बन चुका है इस टाइम। तो गाइस आप ध्यान रखना इन शेयरों पे, कल ये मूवमेंट देंगे अच्छी। होप आप सभी को पसंद आई हो वीडियो। तो thank you so much for watching this video. Enjoy the market, have a good day.